नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे इस YouTube channel learn with Ganesh में। दोस्तों, आज आप लोगों के लिए एक बहुत ही बढ़िया गुड न्यूज़ लेकर आया हूँ और ये गुड न्यूज़ जो है वो उन बच्चों के लिए है जो फ़र्स्ट ईयर में थे, ग्रेजुएशन जो कर रहे थे, जिन्होंने मई और जून में अपना असाइनमेंट सबमिट करवाया था, उनका रिज़ल्ट आ चुका है। जी हाँ, उन बच्चों का, स्टूडेंट का जो है रिज़ल्ट आ चुका है और रिज़ल्ट जो आया था दो नवंबर को आया था। और कई सारे स्टूडेंट जो है वो रिज़ल्ट अपना चेक करने की कोशिश कर रहे हैं, चाहे वो B.A प्रोग्राम के बच्चे हों या फिर B.A ऑनर्स के बच्चे हों, वो अपना रिज़ल्ट चेक चेक करने की कोशिश कर रहे हैं पर वो चेक नहीं कर पा रहे हैं। क्यों? क्योंकि सर्वर डाउन चल रहा है और लिंक जो है वो अच्छे से काम नहीं कर पा रहा है। तो इसी चीज़ को ध्यान में रखते हुए, मैं आप लोगों की सुविधा को ध्यान में रखते हुए एक बहुत ही शॉर्टकट तरीका लेकर आया हूँ जहाँ से आप अपना रिज़ल्ट जो है आसानी से देख सकते हैं। है दोस्तों, एक्चुअली में ये कि मेरे पास pdf जो है मैंने डाउनलोड कर लिया है और उस pdf में आप अपना रोल नंबर एंटर करके आप जो है अपना रिज़ल्ट आसानी से देख सकते हैं। तो चाहे वो ग्रेजुएशन के, चाहे ऑनर्स के हों या प्रोग्राम के बच्चे हों, मैं यहाँ पर आपको जो है प्रोग्राम के बच्चों का रिज़ल्ट, सॉरी ऑनर्स के जो बच्चे हैं उनका एक का रिज़ल्ट सर्च करके दिखाता हूँ कि कैसे आपको अपना रिज़ल्ट सर्च करना है। ये जो pdf है वो मैं आपको इसका लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, या जो हमारा टेलीग्राम का जो लिंक है वहाँ टेलीग्राम पर आपको ये pdf अपलोड कर दिया जाएगा, वहाँ से आप डाउनलोड करके वहाँ से आप अपना रिज़ल्ट आसानी से देख सकते हैं। ठीक है, तो चलिए मैं आपको एक जो है वो दिखाता हूँ कि कैसे आपको अपना रोल नंबर सर्च करना है और कैसे आप अपना रिज़ल्ट देख सकते हैं। तो आपको जो है S O L roll number चाहिए इसके लिए, और S O L roll number जो है वो आपको यहाँ पर जो ये सर्च का ऑप्शन आ रहा है, ये सर्च के ऑप्शन पे एक मिनट यहाँ पर मैं आपको दिखा देता हूँ। ये जो आपका सर्च का ऑप्शन आ रहा है, यहाँ पर आप सर्च के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे और उसके बाद में यहाँ से सर्च के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद अपना जो रोल नंबर है एस ओ एल का उसको एंटर करेंगे। जैसे मैं यहाँ पर एक रोल नंबर डालता हूँ, ये है मेरा नाइनटीन, ये जो है मेरा ये रोल नंबर है। ये रोल नंबर डालने के बाद आप जो है इसको दो तीन मिनट का वेट कर सकते हैं। दो तीन मिनट नहीं, एक मिनट के अंदर में आपका जो ये रिज़ल्ट है वो आपको मिल जाएगा, शो हो जाएगा। क्योंकि यहाँ पर पेजेस जो है बहुत सारा है। ख़ासतौर से अगर प्रोग्राम की बात करें तो प्रोग्राम में आठ हज़ार पेजेस हैं और ऑनर्स में जो है सात आठ सौ पेजेस हैं। तो इसको सर्च करने में थोड़ा टाइम लगेगा, आप इसको वेट कर सकते हैं। जब तक ये आज नहीं जाता आप इसको थोड़ा वेट कीजिए और ये जैसे ही सर्च हो जाएगा आपका जो ये जैसे कि ये यहाँ पर शो कर रहा है, देखिए ये मैं आपको जूम करके दिखा देता हूँ, ये आपका ऐसे मार्क करके आ जाएगा वहाँ पर। जैसे कि जो मैंने सर्च करा वो अवधेश नाम का था और ये योगेंद्र बिंद उनके फादर का नाम है। और ये जो है ये देख सकते हैं आप, ये फर्स्ट सेमेस्टर का है ऊपर, ये जो है ये फर्स्ट सेमेस्टर का रिज़ल्ट है और ये इसका सेकंड सेमेस्टर का रिज़ल्ट है। और सब्जेक्ट कोड जो है आप ये देख सकते हैं, ये सब्जेक्ट कोड है यहाँ पर। इस तरीके से आप इसको आप अपना देख सकते हैं कि कौन से सब्जेक्ट में कैसा रिज़ल्ट आपका कैसा मार्क्स आया है। ये यहाँ पर ये सब्जेक्ट कोड है, यहाँ पर ये सब्जेक्ट कोड है, ये सब्जेक्ट कोड है आपका। तो आप देख सकते हैं कि कौन से सब्जेक्ट में आपका कैसा मार्क्स आया है, आप उस हिसाब से देख सकते हैं। तो इस तरीके से आप अपना रिज़ल्ट जो है आसानी से देख सकते हैं। और जिसका भी रिज़ल्ट है वो चाहे प्रोग्राम का हो या ऑनर्स का हो, यहाँ पर सर्च करने के बाद आपको एटलीस्ट एक से डेढ़ मिनट या दो मिनट भी लग सकता है, तो आप उसको वेट कर लीजिएगा। या फिर अगर आप एक एक पेज करके सर्च करना चाहते हैं तो वो आप देख लीजिएगा, उसमें तो आपको बहुत टाइम लग जाएगा। ठीक है, तो यही इन्फॉर्मेशन थी, इसी यही इसीलिए आज वीडियो लेकर आया था। आई होप ये वीडियो आप लोगों को पसंद आया होगा। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।